तो दोस्तों, आज भारत के लिए एक बहुत ही बड़ी और महत्वपूर्ण खबर निकल के सामने आई है और एक ऐसा खुलासा हुआ है जिससे चीन का गला सूख गया है, क्योंकि भारत के ब्रह्मास्त्र के सामने चीन का जो S400 है वो अब घुटने टेकने वाला है। दरअसल आप सभी को बता दूँ कि भारत और चीन के बीच में जो टेंशन है वो अभी भी बॉर्डर के ऊपर बनी हुई है और ऐसे समय में भारत की जो ब्रह्मोस मिसाइल है वो भारत और चीन के किसी भी संघर्ष में भारत का सबसे प्राइमरीली वेपन हो सकता है, जो कि चीनियों की हर हरकत का मुंह तोड़ जवाब देगा। परंतु चीन के पास रूस से खरीदा हुआ S400 है और ऐसा माना जाता है और चीन का भी ऐसा दावा है कि S400 भारत की ब्रह्मोस मिसाइल को रोक सकता है। परंतु आज भारत के ब्रह्मोस एरोस्पेस के जो सीईओ हैं अतुल दिनकर राणे सर जी, उन्होंने आज यह खुलासा किया है भारत की ब्रह्मोस मिसाइल को लेकर कि जो चीन के पास एलएसी में S400 तैनात है वो भारत की ब्रह्मोस मिसाइल को नहीं रोक सकता, क्योंकि S400 बैलिस्टिक मिसाइलों को मार गिराने के लिए डिजाइन किया गया था और भारत की ब्रह्मोस मिसाइल और बैलिस्टिक मिसाइलों में काफी ज्यादा अंतर है और भारत की ब्रह्मोस मिसाइल की स्पीड और उसकी चपलता के सामने S400 से प्रभावी तरीके से ब्रह्मोस को रोकना कभी भी संभव नहीं हो पाएगा। यानी सीधी सी बात कहें तो चाइनीज जो S400 है या फिर S400 ही हुआ, वो ब्रह्मोस मिसाइल को नहीं रोक सकता है। और ब्रह्मोस एरोस्पेस के सीईओ की बात भी सही है, क्योंकि चाइना ने कई बार भारत की ब्रह्मोस मिसाइल की कॉपी बनाकर उसको रोकने की कोशिश की, परंतु चाइना की कॉपी मिसाइल ही उसके एयर डिफेंस सिस्टमों से नहीं रुक पाई, तो भारत की ओरिजिनल ब्रह्मोस कहां से रुकेगी। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।